अपीदक आपने इन्वॉलॉप टीडिएल देखा, ट्राब्समीन टीडिएल देखा, आज मैं अनुख के लिए एक टीडिएल और लेके आया हूँ ग्रीड्लाइन टीड्ल, हेलो दोस्तों, वैलकम टो मैं चैनल में हूँ व्यार क्रेकस और आज लेके आया हूँ तो आपके लिए gridlines TDL जो यूज होगा अभी जो audit का समय आ रहा है audit में आप report printing करना चाहते है case register, cell register, bank register, jv register, सब कुछ करने के लिए अगर gridline हो तो audit करने वाले को भी मज़ा आता है तो इसके लिए मैं आज आपके लिए खास लेके आया हूँ gridline TDL तो आप कहीं से भी use कर सकते हो आप देख पा रहे हो मैंने सभी जगह पे इनका shortcut की दिया हुआ है आप screen पर देख पा रहे हो तो चलो में लेके चलता हूँ आपको balance sheet में पहले वहां पे line आप कोई भी पसंद करो print तो black की आने वाला है लेकिन आपको अगर 3-4 color में ने दी हुए इसके इसाब से आपको आपका पुरा print आने वाला है इसके बाद अगर आप sales register में चले जाओगे वहां भी आएगा और खास बात यह है कि अगर आप sales के invoice में भी line चाहिए तो वह वहां भी आ जाएगी बस एक ही shortcut की है वहां से yes no करते रहना है और वह आपको print आता रहेगा कोई भी voucher हो purchase voucher, delivery not voucher, जेवी रजिस्टर, cashbook सब भी जगह पे मैंने दिया हुआ आज कर तक आपने ऐसा वीडियो नहीं देखा होगा जहां सभी टाइप और सभी जगह पे यह आपको मिलता हो हां मिलता होगा एकार जगह पे मिलता होगा लेकिन मैंने editing करके देखो cashbook रजिस्टर जब हम print निकाल लेजर पिन करते हो तो वहां भी आसानी रहेगी चेक करने अगर guideline हो तो thank you